Hello friends, welcome my YouTube channel. आप लोग देख रहे हो masterchef और आज का अपना रेसिपी है फिश फ्राई। बहुत ही सिंपल तरीके से आप लोगों को सिखाऊंगा। जो हम लोग restaurant में फिश फ्राई बनाते हैं वो आप घर पर कैसे बना सकते हो। बहुत ही ईजीली है, बहुत सिंपल है, ठीक है। तो आज मैं इसी का रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि आपने कौन-कौन से मसाले इसमें यूज़ करने हैं। अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा देना, जिससे कि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो ये है Fish और इसमें मैंने चीरा लगा लिया, चार एक साइड में, चार एक साइड में। अगर आपका Fish बड़ा है तो आप पाँच भी कर सकते हो, अगर छोटा है तो कम भी कर सकते हो। सबसे पहले हम लोग इसको मैरिनेट करेंगे। मैरिनेट करने के लिए हमको चाहिए वन स्पून गार्लिक जिंजर पेस्ट और हाफ स्पून से कम डालेंगे इसमें नमक और थोड़ा सा नींबू, और इसको हम लोग अब मिला देंगे इस तरीके से। अगर आपको खट्टा पसंद है तो आप इसका क्वालिटी बढ़ा भी सकते हो, अगर आपको नहीं पसंद तो नींबू को आप हटा भी सकते हो, कोई मसला नहीं है उसमें। इस तरीके से आपने गार्लिक, गार्लिक जिंजर पेस्ट से इसका अच्छे से मसाज कर लेना इस तरीके से, और इसके अंदर जहाँ पे चीरा लगा है वहाँ पे भी आपने अच्छे से कर देना है। ये हो गया रेडी। इसको हम लोग कर लेते हैं साइड में और अब हम लोग बनाते हैं मसाला। मसाला बनाने के लिए हम इसी में ऐड करेंगे करीबन तीन से चार स्पून दही, उसके बाद थोड़ा सा ऐड करेंगे इसमें नमक, उसके बाद red chilli powder half spoon, half spoon से कम रखेंगे हल्दी, हाफ स्पून धनिया पाउडर, हाफ स्पून जीरा पाउडर, थोड़ा सा कस्तूरी मेथी, थोड़ा सा ऐड करूँगा मैं इसमें गरम मसाला और थोड़ा सा इसमें करूँगा मैं ब्लैक पेपर, थोड़ा सा food कलर रेड। आपने चाहो तो इसको स्किप भी कर सकते हो कलर को, ठीक है। मैं सिर्फ restaurant में हूँ तो कलर लाने के लिए जिसकी अच्छा दिखे इसलिए यूज़ करता हूँ। चाहो तो आप कलर थोड़ा स्किप भी कर सकते हो। और गरम मसाले की क्वालिटी आपने बहुत कम रखना है और आपने कस्तूरी मेथी का जो क्वालिटी है गरम मसाले से थोड़ा सा ज़्यादा रखना है, इस चीज़ का आपने ध्यान देना। अगर आपके पास राई पाउडर है तो अपने राई का पाउडर बना लेना, थोड़ा सा राई का वो भी ऐड कर देना आपने इसमें। राई होता ना, राई, राई का पाउडर अपने के पास है या नहीं है तो थोड़ा सा पाउडर बना लेना और उसको ऐड कर देना। उसके बाद इसको अच्छे से मिला लेना। और मैं इसमें तीन से चार नींबू ऐड करूँगा, क्योंकि Fish में नींबू ना हो तो मुझे मज़ा नहीं आता। तो मैं Fish में तीन, मतलब कि एक नींबू को तीन भाग में काट के पूरा एक अक्खा नींबू ऐड कर दूँगा इसमें। और जो हमारा Fish था, अब इसको Fish को अच्छे से मिला देंगे। इसको अच्छे से हम लोग इसमें जहाँ पे हम लोगों ने चीरा लगाया ना, इस तरीके से अच्छे से इसमें मसाला ऐड कर देंगे हम लोग इस तरीके से। आप लोग देख सकते हो जहाँ पे मैंने इसको, जहाँ पे मैंने चीरा लगाया मैंने हर जगह इस तरीके से आपने रख के करीबन इसको पंद्रह मिनट, दस से पंद्रह मिनट इसको छोड़ देना है। और उसके बाद आप लोग देख सकते हो जो मसाला है वो, ये ऑयल जो है मेरा Fish का ऑयल है, मैं इसमें सिर्फ Fish ही फ्राई करता हूँ। तो आप ये मत बोलना कि थोड़ा सा ब्लैक था होता, क्योंकि Fish जो है वो गार्लिक जिंजर पेस्ट ये थोड़ा थोड़ा छोड़ता है तो उस चीज़ पे आप कमेंट नहीं करना पहले मैं बता रहा हूँ, क्योंकि फ़िश का ऑयल है, हम लोग इसमें फ़िश फ्राई करते हैं। तो आपने ऑयल को थोड़ा सा फास्ट मतलब थोड़ा सा गर्म कर लेना है, थोड़ा सा ज़्यादा गर्म करना है मीडियम से, और इस गैस को स्लो कर देना और इसको डाल देना है। आप लोग देख सकते हो जो हमारा फ़िश है इस तरीके से ये फ्राई हो जाएगा। और ऑयल जो फ़िश का जो ऑयल होता है ना, मतलब कि नॉर्मल ऑयल है, हम लोग इसमें सिर्फ फ़िश ही फ्राई करते हैं, हम दूसरी कोई चीज़ें फ्राई नहीं करते, क्योंकि उसमें चिकन या कुछ अलग नहीं कर सकते, क्योंकि फ़िश का जो ऑयल है उसका जो सी फूड का जो खाना है वो अलग ही होता है, उसका जो खुशबू है, स्मेल है वो अलग ही होता है। तो प्लीज़ आप भी इस चीज़ का ध्यान दें कि अगर आप कोई फ़िश फ्राई कर रहे हो तो उसमें दूसरा खाना ना बनाएं, रख दिया आपको, जब अगले दिन अगर आप चाहो तो उसमें फिर से यूज़ कर सकते हो, छान के रख सकते हो आप ऑयल को। इसको आप लोग देख सकते हो हमारा जो फ़िश है ना वो आसानी से फ्राई हो गया। करीबन मैंने इसको तीन से चार मिनट वीडियो कट कर दिया मैंने। तीन से चार मिनट आपने मीडियम पे इसको फ्राई कर लेना है और थोड़ा सा टेस्ट कर लेना है कि बराबर है या नहीं। और फिश फ्राई हमारा रेडी हो गया। कमेंट करके बताना कि कैसा लगा आपको रेसिपी। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को शेयर करके ज़रूर जाना। Thank you so much.